सलमान खान इतिहास के किस किरदार की बायोपिक बनाना चाहते हैं और इस हिस्टोरिकल बायोपिक में वो किसका रोल करेंगे जी हाँ दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बोली ग्राद स्टुडियोज की इस नई पेशकश में इन दिनों भारती सिनेमा में खूब बायोपिक और हिस्टोरिकल फिल्में मनाई जा रही हैं हर बड़ा सितारा बायोपिक के नाम पर तैयार खड़ा है शायद वो जानता है कि असल जिंदिगी की जो कहानिये प्रिचलित हैं वो लोग बड़े परदे पर देखना भी चाहते हैं और देखे भी क्यों न क्योंकि लोगों को इतिहास के बारे में जानना अच्छा लगता है बायोपिक फिल्मों की प्रवलिक सिटी भी बड़ी आसानी से हो जाती है क्योंकि दर्शत इतिहास के बारे में कुछ न कुछ तो जानते ही हैं तो वहीं इसी रेस में अपने भाईजान दबंग खान यानिकी सुल्तान वो कहां पीछे रहने वाले हैं तो सल्मान खान ने बताया कि वो भी एक हिस्टोरिकल किर्दार को परदे पर उतारने की इच्छा रखते हैं जब भाईजान की इच्छा है तो वो किसी न किसी दिन पूरी हो ही जाएगी अपनी आने वाली फिल्म के इंटरिव्यू में उन्होंने बताया इन दिनों भारती सिनेमा में हिस्टोरिकल फिल्में भी खूब बन रही हैं और लोगों को पसंद भी आ रही हैं इसलिए मुझे भी इतिहास का एक किर्दार बहुत अच्छा लगता है जिसके लिए मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूँ उसका नाम चेगेज खान मंगोलय के लोग चंगेज खान का नाम बड़ी इजशत और फक्र से लेते हैं तो चंगेश खान का जन 1162 के आसपास आधुनिक मंगोलिया के उत्तरी भाग में अनोन नदी के निकट हुआ था उसका वास्तिविग्या प्रारहमिक नाम तेमुजिन या तेमुचिन था उसके पिता का नाम येसुजेई था जो कियाद कभीले का मुखिया था चंगेश खान क अपनी पत्नी को छुडवाने के लिए चंगेश को लड़ाईयां लड़नी पड़ी थी उसके एक खास दोस्त का नाम था बोगू रचू था उसका सगा भाई जमूका भी उसके साथ ही रहता था जमूका हालांकि प्रारहम में उसका मित्र था बाद में वो शत्रू बन गया कभीलों की लड़ाई में उसके पिता की हत्या कर दी गई बाद में चंगेश खान ने जमूका को हरा दिया और फिर शुरू हुआ उसके द्वारा सभी कभीलों को अपने अधिन करने का भ्यान इसके बाद मंगोलिया से लेकर योरोप तक एशिया के कई हिस्सों पर उसने आ पूर रशिया एसिया और अरब देश चंगेश खान के नाम से ही कापते थे चंगेश खान ने अपना भ्यान चला कर इरान गजनी सहित पच्छिम भारत के काबोर कंधार पेशावर सहित कश्मीर पर भी अपना दिखार कर लिया था मंगोल शासक चंगेश खान इतियास का सफाय ही हो गया और जमीन जंगल में तबदील हो गई समझा जाता है कि उसके हमलों में तकरीवें चार करोण लोग मारे गए और उसने धरती की 22 परसेंट जमीन अपने नाम कर ली तो ये देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि सल्मान खान इस फिल्म को पर्वलिकली कब है और चंगेज खान की इतनी बड़ी जीवनी को वो तीन घंटे की फिल्म में कैसे उतार पाएंगे सूत्रों की माने तो सल्मान खान हो सकता है कि ये फिल्म ना बनाकर वो इस पर वैब सीरीज बनाए तो दोस्तों ये देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि भाई जान तो च सल्मान खान को इस्टोरिकल बायोपिक ड्रामा फिल्म करनी चाहिए या नहीं आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिक राद सूडियो